हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY CTET POINT YouTube channel पर। आज का जो हमारा टॉपिक है वीडियो का, वह है Matter, ठीक है, यानी कि पदार्थ। इसको हिंदी में पदार्थ बोलते हैं, द्रव्य भी कहीं कहीं पे आपको मिल सकता है। इसी टॉपिक के बारे में हम लोग जो है अध्ययन करने वाले हैं कि ये Matter kya hota hai, पदार्थ किसे कहते हैं, इसका क्या गुण विशेषता होती है, इसकी क्या परिभाषा है, इन्हीं सब के बारे में डिटेल से इस वीडियो में अध्ययन करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड, एंड तक देखिएगा ज़रूर। आप सभी को ये जो आज का वीडियो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, उपयोगी भी होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि पदार्थ किसे कहते हैं। पदार्थ किसे कहते हैं तो पदार्थ को समझने के लिए हम कुछ यहाँ पर जो है इमेज की सहायता से समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो पहला इमेज है हमारा, इसको देखिए, ये क्या है, एक पहाड़ का इमेज है। दूसरा है कि यहाँ पर जो इस चित्र में नदी दिखाई जा रही है। तीसरा है कि इसमें अनेक प्रकार के पौधे, पेड़ पौधे हैं। और वही चौथा इमेज की बात कर लें यहाँ पर, तो ये हमारा जो है कीट पतंग है, यानी कि जीव जंतु को दर्शा रहा है। तो ये क्या है, ये सारी चीज़ें जिसको हमने कहीं ना कहीं रूप से देख रहे हैं और जो हमारी आवश्यकता के अनुसार या फिर हमारे जीवन को ये प्रभावित करते हैं किसी न किसी रूप में, वे सारे चीज़ जो है जिसको हम अपने आँखों से देख सकते हैं और वो जो चीज़ उपस्थित रहती है, जो कुछ भी चीज़ ऐसे भी है जिसे हम नहीं भी देख सकते, यानी कि जो हमारे पर्यावरण में, वायुमंडल में बोले तो पूरा ब्रह्मांड में जो भी वस्तुएँ उपलब्ध है, सारे के सारे चीज़ जो है हमारा Matter कहलाती है, पदार्थ कहलाती है, ठीक है। पदार्थ क्या हुआ कि हमारे आसपास जितने भी सारे चीज़ उपलब्ध है हमारे ब्रह्मांड में, वो सारे के सारे चीज़ क्या कहलाएंगे, पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग इस तरह से बोल सकते हैं एक सेंटेंस में कि वो है कि हमारा ब्रह्मांड पदार्थ और ऊर्जा से मिलकर बना है, ठीक है। हमारा ब्रह्मांड जो है वो किस किस चीज़ से बना है, तो पदार्थ और ऊर्जा से मिलकर के बना है। हम द्रव्य वस्तुएं, ठीक है, जैसे कि घर हो गया, वृक्ष, जल, जंतु इत्यादि पूरी तरह से घिरे हुए हैं, ठीक है, पूरी तरह से घिरे हुए हैं। इन सभी वस्तुओं की उपस्थिति हमारे पांच में से एक न एक, एक न एक इंद्रियां या फिर एक से अधिक इंद्रियों के द्वारा अनुभव किया जाता है। यानी कि जो भी वस्तुएं हम जिससे आसपास के सभी वस्तुओं से हम घिरे हुए हैं, उसको किसके द्वारा यहाँ पर अनुभव किया जा रहा है, तो हमारे पास पांच इंद्रियां होती है, ठीक है। ज्ञानेंद्रियां जिसको बोलते हैं वो कौन कौन से होते हैं, तो ये इस प्रकार से पहला है दृष्टि, श्रवण, स्वाद, गंध और स्पर्श, ठीक है। ये हमारा पांच तरह के ज्ञानेंद्रियां पाई जाती है। जैसे कि दृष्टि हम लोग देखते हैं, इसके लिए आँख है, श्रवण के लिए कान है, स्वाद लेने के लिए क्या है, जीभ है, और गंध के लिए हमारा जो है नाक हो गया, और स्पर्श करते हैं यानी कि हमारा जो है त्वचा है, चमड़ी जिसको बोलते हैं, स्किन, उससे हम क्या करते हैं, स्पर्श के अनुभव को प्राप्त करते हैं। तो ये पांच प्रकार की हमारे ज्ञानेंद्रियां होती है, इंद्रियां होती है। इसी के सहायता से हम जो है किसी वस्तु के बारे में अनुभव को प्राप्त करते हैं, वे सारे के सारे वस्तु क्या कहलाएंगे, पदार्थ कहलाएंगे। वो अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे कुछ एग्जाम्पल लेते हैं पदार्थ के बारे में कि घर, वृक्ष, जल, जंतु इत्यादि, पेड़ पौधे, जो भी चीज़ें हैं। जैसे कि आपके पास अभी यहाँ पर आपके, आप जो फ़ोन में ये वीडियो को देख रहे हैं वो फ़ोन भी आपके लिए वो पदार्थ ही है वहाँ पर, ठीक है। तो जो भी सारे चीज़ है जिसको आप देख रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, वो सारे के सारे चीज़ क्या कहलाएंगे, पदार्थ कहलाएंगे, मैटर कहलाएंगे। उसको हम लोग द्रव्य भी बोलते हैं, ठीक है। कहीं कहीं पर आपको द्रव्य भी मिलेगा तो घबराना नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कि अर्थात हम कह सकते हैं कि वह सारे वस्तुएं जो हमारे इंद्रियों के द्वारा महसूस किया जाता है उसे पदार्थ कहते हैं। वही बात है जो हमने अभी तुरंत चर्चा की है कि जो भी पदार्थ है जिसको हमारी इंद्रियां जो पांच है उसके द्वारा महसूस किया जाएगा, एहसास होगा कि यहाँ पर कोई चीज़ें हैं, वो सारे के सारे चीज़ पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है कि दुनिया में न जाने कितने और क्या-क्या चीज़ें भरी पड़ी है, ठीक है। दुनिया में बहुत सारे चीज़ है, जैसे हो गया हमारा जंगल है, पहाड़ है, नदी है, मिट्टी है, घास है, पेड़ पौधे, जीव जंतु, स्याही, दवात, न जाने कितने और भी चीज़ें होंगे। टेली आपके पास हाथ में फ़ोन है, ईयरफोन है, टेलीविज़न है, साइकिल है, मोटरसाइकिल है, बस है, मेज़ है, टेबल है, बैक बेंच है, किताब है, कलम है, मतलब कि कितने सारे चीज़ का आप नाम लेंगे यहाँ पर। जो भी चीज़ें हैं वो क्या है कि कुछ ना कुछ जगह जो है वो ज़रूरत के लिए क्या ना करती है कि कुछ ना कुछ अपना जगह को घेरती है। कहने का मतलब यह है कि चीज़ों का आयतन होता है, जो भी जगह वो घेरता है वो क्या कहलाएगा, आयतन कहलाएगा। यानी कि आपके हाथ में जो अभी मोबाइल फ़ोन है वो जो जगह घेर रहा है वो क्या है, उसका आयतन है, ठीक है। और उस सारे चीज़ों में क्या है कि कुछ ना कुछ द्रव्यमान होते हैं, यानी कि वो चीज़ में भार होता है, वो चीज़ क्या कहलाते हैं, पदार्थ कहलाते हैं। जैसे द्रव्यमान क्या होता है इसको समझिए। मान लीजिए आपके हाथ में ये भी ये इस प्रकार का आपके हाथ में फ़ोन है, ठीक है, इस प्रकार का फ़ोन है, यहाँ पर आप वीडियो वॉच कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या है कि ये फ़ोन में क्या है कि इसका ये आकार हुआ, हो सकता है मान लीजिए ये इधर तीन सेंटीमीटर है और ये वाला जो है इसका ये पाँच सेंटीमीटर का है, ठीक है, मान लीजिए कुछ भी है। तो ये जो है इसका आका, आकार जो है ये कहलाएगा आयतन, ठीक है, क्या कहलाएगा, आयतन। और मान लीजिए इस फ़ोन का वजन है पाँच सौ ग्राम, पाँच सौ ग्राम बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन फिर भी मान के चलिए 500 कर छोड़ दीजिए इसको। मान लीजिए इस फ़ोन का जो वज़न है वो हो गया हमारा 200 ग्राम, ठीक है। तो ये जो 200 ग्राम है ये कहलाएगा किसी भी वस्तु का जो वज़न होता है वह कहलाता है द्रव्यमान। उसका जो वो जितना जगह छेकता है, घेरता है, वो उसका आयतन कहलाता है, और जो उसमें वजन पाई जाती है वो कहलाता है द्रव्यमान। यानी कि किसी भी पदार्थ में ये तो चीज़ें होंगे ही होंगे, पहला आयतन होगा ही होगा, दूसरा कि उसमें द्रव्यमान होगा ही होगा, यानी कि वो जो पदार्थ है हमेशा जगह घेरेगा और उसमें कुछ ना कुछ वजन होगा, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट हमारा पदार्थ के संदर्भ में ये है कि पदार्थ का पदार्थ एक तरह के नहीं होते हैं, ठीक है। पदार्थ जो है एक तरह के नहीं होंगे, कुछ पदार्थ ऐसे भी है जिन्हें पहचानना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, ठीक है, और कुछ ऐसे भी है जिसे हम आसानी से देख सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते हैं। जैसे है वो हमारा हवा, हवा को आप में से किसी ने नहीं देखा होगा, ठीक है, उसको सिर्फ महसूस किया जाता है स्पर्श के द्वारा, यानी कि हमारे इंद्रियाँ के द्वारा उसको महसूस किया जाता है। हमारे तो जब तेज़ हवा चलती है तो हमारे त्वचा को छू के निकलती है, तो हमें एहसास हो रहा है कि मुझे कुछ टच करके निकल रहा है, ठीक है। तो वो क्या है कि वह भी पदार्थ है, उसको भले ही हम ना देख पाते होंगे, लेकिन क्या है वह भी पदार्थ है। उसका कैसे हम जानेंगे कि वह पदार्थ है? देखिए, एक गुब्बारा का जो आपने बचपन से ही पढ़े होंगे या फिर कहीं आपने गुब्बारा देखे होंगे, तो गुब्बारा में क्या होता है कि उसके बीच में हवा भरा दिया भरा जाता है। तो पहले क्या है कि गुब्बारा छोटा सा रहेगा, वो नहीं फूला हुआ रहेगा, लेकिन जैसे ही उसमें हवा भरा जाता है वो गुब्बारा जो है उसका साइज बढ़ जाता है। भले ही हमने हवा को नहीं देखते हैं, लेकिन ये तो है कि उसके कारण ही तो यहाँ पर गुब्बारा का साइज बढ़ाना, मतलब क्या है कि इसके बीच में जो गुब्बारा भर में हवा जो भरा जाता है उसका कुछ अपना अपना वहाँ पर जो है आयतन है, ठीक है, आयतन है। और आप एक चीज़ और गौर कीजिएगा कि जैसे आपके घर में एलपीजी गैस, ठीक है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, जिस पे आप लोग खाना बनता है आपके घर में एलपीजी, तो वो क्या है, एक गैस रहता है, ठीक है, क्या है गैस, यानी कि हवा है वो भी, लेकिन वो भी हमें वजन पे मिलता है ना कि एक सिलेंडर में ये पंद्रह के जी रहेगा, बीस के जी रहेगा, तीस के जी रहेगा, इस तरह से अपना सबका सपना अपना द्रव्यमान रहता है। तो वहाँ पर भी क्या रहता है कि वो उसको वजन के तौर पे नाप के दे रहा है। मतलब क्या है कि गुब्बारे से हमको ये स्पष्ट चला कि उसमें आयतन भी होता है, यानी कि उसका आकार है कुछ, और गैस सिलेंडर जिसका हम लोग उपयोग करते हैं, देखिए साधारण उदाहरण लेंगे जो हम लोग को डेली यूज में आता है तो अच्छे से समझेंगे चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि गैस सिलेंडर है, इससे क्या हो रहा है कि उसमें वजन जो हमको वजन करके दे रहा है गैस को, मतलब क्या है कि उसमें कुछ ना कुछ द्रव्यमान भी पाया जाता है। जब दो चीज़ें उसमें आयतन भी होगा द्रव्यमान भी होगा तो वो चीज़ें पदार्थ कहलाएगी। इसलिए हवा भी हमारा वो एक मैटर है, पदार्थ है, द्रव्य है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट को हम लोग इसी के बारे में देखते हैं, पदार्थ के बारे में। तो ये रहा हमारा अगला पॉइंट है कि पदार्थ भले ही अलग-अलग रूप रंग आकार में दिखते हैं, ठीक है, यानी कि हमारा जो पदार्थ है वो अलग-अलग रूप रंग में दिखेंगे। जैसे कि हवा की बात कर ले वो दिखते ही नहीं है, जल की बात करें वो द्रव्य अवस्था में रहता है, वो बहते हुए हमेशा नजर आएगा। इसी तरह से बात कर ले ईंट का बात कर ले तो वो हमेशा ठोस अवस्था में रहेगा, ये ईंट रहेगा वो, ठीक है, उसको दबाने पे नहीं दबेगा। इससे क्या हो रहा है कि पदार्थ जो है रंग रूप में और आकार में एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, लेकिन पदार्थ के अंदर ये तीन बातें देखने को मिलती है। सारे पदार्थ के अंदर ये तीन बातें देखने को मिलेगी। वो तीन बातें कौन सा है, चलो उसको देख लेते हैं एक बार। तो वो तीन बातें हमारा ये है कि आयतन, द्रव्यमान और पदार्थ के कण के बीच जो है गति रहती है, ठीक है।
तो ये क्या है कि पहला जो यहाँ पर पॉइंट बनता है जो हर एक पदार्थ में होगा वो है कि हर एक पदार्थ में कुछ ना कुछ जगह लिए, हर एक पदार्थ कुछ ना कुछ जगह लिए रहता है, यानी पदार्थ में आयतन होता है। मैंने पहले भी बताया कि जो चीज़ें जो जगह छेड़ घेरती है उसको हम लोग आयतन बोलते हैं। तो आप गौर कीजिएगा कि आपके आसपास जितने सारे वस्तुएँ दिखाई दे रही होगी वह कहीं ना कहीं अपना कुछ ना कुछ जगह लिए रहता है, वो क्या कहलाएगा, वो उसका आयतन कहलाता है, जो कि हर एक पदार्थ में आयतन होता ही होता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि हर एक पदार्थ का कुछ ना कुछ वजन होता है। स्वाभाविक सी बात है, जो कोई भी वस्तु होगी उसका कुछ ना कुछ अपना द्रव्यमान वजन होगा कि उसमें कुछ ना कुछ भार होगी। जैसे आप अपने में मान लीजिए, अपने आप को मान लीजिए आपका अभी एज है पचास के जी, ठीक है, तो आप क्या है कि आप एक वस्तु है लेकिन आपका क्या है ये पचास के जी आपका कुछ ना कुछ वजन है। आपका कोई छोटा भाई होगा उसका वजन होगा, मान लीजिए उसका वजन होगा बीस के जी, कोई बड़े होंगे आपके घर में कोई बड़े लोग हैं उसका पचहत्तर के जी एज होगा। तो क्या है कि आपकी बुक है, बुक का मान लीजिए दो सौ ग्राम एज है, ये वजन है, पेन है आपके पास वो पाँच ग्राम का है। तो क्या है कि कुछ ना कुछ सब में वजन होती है, आसपास जितने भी चीज़ें देख रहे हैं सब में कुछ ना कुछ वजन होती है, वो उस पदार्थ का द्रव्यमान कहलाता है, ठीक है। तो यानी हमको दो चीज़ें मिल गया अभी तक कि पदार्थ में आयतन होगा ही होगा, द्रव्यमान होगा ही होगा। और तीसरा पॉइंट ये है जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो ये है कि पदार्थ के कण, प्रत्येक पदार्थ की गति, सॉरी यहाँ पर कण की गति, ठीक है, कण की गति, ठीक है, पदार्थ, प्रत्येक पदार्थ की कण की कण में गति होती है, यानी कि प्रत्येक पदार्थ का जो कण होगा, अणु होगा, परमाणु होगा, वो हमेशा गतिशील रहेगा। तभी तो देखते हैं ना कि एक पदार्थ दूसरे पदार्थ से मिलकर के रिएक्शन करके कोई तीसरा चीज़ बना देता है। तो उससे क्या होता है कि जब उसके गतिमान नहीं रहेगा तो, तो वो जय ज्यों का त्यों रह जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं ना हो पाएगा। इसलिए पदार्थ के कण के बीच हमेशा गति रहती है, सदैव वो गतिमान रहते हैं, ठीक है। ये तीन बातें हैं हर एक पदार्थ में मिलेंगे ही मिलेंगे, और ये तीन चीज़ें जिसमें भी मिल गया, जिस भी चीज़ में मिल गया उसको हम लोग वस्तु बोलेंगे। ये पदार्थ का गुण होता है, ठीक है। चलिए अब पदार्थ की परिभाषा की तरफ हम लोग देख लेते हैं कि पदार्थ का परिभाषा हम लोग किस प्रकार से देंगे। तो वो ये रहा कि वह वस्तु जो स्थान घेरती है, जिसमें द्रव्यमान हो तथा जिसका एहसास हमारे इंद्रियों के द्वारा किया जाता हो, पदार्थ कहलाता है। सबसे सिंपल छोटा सा अपने लैंग्वेज में ये परिभाषा है जो आपको ये कहीं भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं, किसी भी एग्जाम में आपको वहाँ पर हंड्रेड परसेंट ये सही वहाँ पर माना जाएगा। क्या है कि वह वस्तु है जो स्थान घेरती है, इसको हम दूसरे लैंग्वेज में यह भी कह सकते हैं वह वस्तु जो जिसमें आयतन होती है, दोनों चीज़ें एक है। वह वस्तु जो वह वस्तु जो स्थान घेरती है, जिसमें द्रव्यमान हो तथा जिसका एहसास हमारी इंद्रियों के द्वारा किया जाता हो, क्या कहलाएगा, पदार्थ कहलाता है। ये पदार्थ का डिफिनेशन है, अपने साधारण लैंग्वेज में है, किताबी लैंग्वेज से हट के है, इसलिए इसको आप गौर से यहाँ पर जो है इसको कंठस्थ कर लीजिए लीजिएगा। ये आपके सारे सारे एग्जाम में जो है अच्छे अंक देंगे ये परिभाषा अगर आप इसका उपयोग करते हैं। इसमें और भी कुछ लग रहा है आपको तो आप अपने स्तर से भी बना सकते हैं, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि इसको लाइन बाय लाइन रटना है, आपको इसमें कुछ लग रहा है छूट रहा है या फिर किसी शब्द को कट करके दूसरे शब्द को ऐड करना है तो आप कर सकते हैं, वो भी ठीक रहेगा, ठीक है। लेकिन ये परिभाषा जो है ये भी अपने आप में एक बेहतरीन परिभाषा है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हमने देखा कि पदार्थ क्या होता है, पदार्थ किसे कहते हैं, ठीक है, पदार्थ का क्या गुण होता है, क्या विशेषता होता है, इन सभी बारे चीज़ों के बारे में हमने जो है आज के वीडियो में देखा। उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको जो है पसंद आई होगी। इसी तरह के और भी रोचक वीडियो देखने के लिए देखते रहिए हमारे channel RKR STUDY CTET POINT को। मैं राजन कुमार रोशन, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल को RKR STUDY CTET POINT। Thanks for watching my video.